वेलकम फ्रेंट्स तुद्धनीकामरा.com चैनल और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 1DX Mark 4 कैमरे के बारे में जो की नहीं आने वाला ये कहना है कैनन के CEO का और कुछ स्टाफ मेंबर कहते हैं और कहीं और से बाते आ रही होती तो अलग बात थी बट जब कैनन के खुद के CEO नहीं स्टेटमेंट दी है एक इंटर्व्यू में ये बातें मैटर करती हैं और उनके मुताबिक 1DX Mark 3 अपने आप पे लास्ट डियर सलार था और 1DX Mark 4 की इंट्री नहीं होने वाली है अपने वाले साल में हो सकता है हमें कोई भी DSLR के अनॉस्मेंट के देखने को नहीं मिले ऐसा कहना है उनका सब्सक्राइब करें कि अब अच्छी स्टैटेजी है कि पहने ही नकार देना कि अब कोई भी DSLR प्रो DSLR या फ्लैक्शिब DSLR कैमरा नहीं आने वाला है तो जो भी उनकी सेल्स परसेंटेज है या प्री ओर्डर परसेंटेज है वह आर वन की जो अनॉस्मेंट डबलेपेंट अनॉस्मेंट होगी फिर फुल फ्लेजिट अनॉस्मेंट होगी कि भाईया हमें कोई आपसे यह प्रॉब्लम नहीं है कि आप अपने ने मेरेलेस लेंसे कैमरों को एनॉस करो हम पर्चस भी करेंगे बट पुराने फ्लैक्शिब कैमरों को बंद कर देना इस तरह से उत्रा मुनासिब नहीं है युसट गिप्ट अस टाइम टाइम देने चा यह forceful migration सही नहीं है मेरी जो opinion है मेरी जो suggestion उसके हिसाफ से जो migrate करना चाहिए उनके लिए रास्ते खुले रहना चाहिए बर जो migrate नहीं करना चाहिए उनके लिए उनको अपने series को active रखना चाहिए क्योंकि उन्होंने काफी ज़्यादा investment करके रखा है अपनी lenses, accessories के उपर और क Canon को छोड़ के किसी और company for example Z9 purchase कर लें या Alpha A1 purchase कर लें I don't know but this is not a good step to just end this series in one instance at least 1DX Mark IV लाते जिन्हें लेना हो लें जिन्हें ना लेना लें ये users के उपर होना चाहिए हाला कि Canon के अपनी sales strategy अपनी सोच है So this was all about the R1, हाँ इससे related कोई questions आप पूछ सकते हो कि क्या 200D Mark III camera आएगा अप या ना आएगा जब उन्होंने एपने 1DX Mark IV को ही रद कर दिया Then 200D Mark III की क्या पिसाथ मेरे दोश तो यहाँ पर तो wait भी करना उतना मुनासिब नहीं रहेगा 200D Mark III camera का जब flagship camera के साथ ये सारी चीजे हो रही है और ये सारी चीजे सुरूवी थी 2018 में मैंने कई सारे अपने वीडियो में आपको बता भी रखा है ये 2018 में Canon ने डियस लार कैनाबलाइजेशन की अनफीसियल सुरुवात करी थी और धीरे धीरे आज की एक डेट है जब उनके CEO ने खुर बाहरा कर कहा कि भाया अब तो 1DX Mark 4 नहीं आने वाला अब फुल कॉंसेंट्रेट हो जाओ आरवन की अनॉसमेट के उपर आपको क्या लगता है कि इस तरह से 1DX Mark 4 को एंड कर देना नहीं अनौस करना एक सही स्टेप है या उन्हें अनौस करना चाहिए था यह सारे यह सारी बात है आप हमसे सेर कर सकते हो कमें कर दोदेवल